आज मैं माणिक्य के बारे में ही बात करने आया हूं। जो माणिक्य होता है वह सूर्य से ही संबंधित होता है। सूर्य की ऊर्जा इसमें होती है। रूबी इसे इंग्लिश में कहा जाता है। अब रूबी और माणिक्य, इसका कार्य क्या है? इसको पहना जाता है आपकी इस फिंगर में, ठीक है, और इसको पहना जाता है और यह क्या करता है? सबसे पहले तो जितने भी स्टोन्स हैं वो क्या करते हैं? स्टोन्स सूर्य से और चंद्र से ऊर्जा लेते हैं और आपके स्पेसिफिक जो एनर्जी सेंटर्स हैं उनमें ट्रांसपोर्ट करते हैं उस ऊर्जा को, ठीक है। रूबी के फायदे क्या-क्या हैं, रूबी के नुकसान क्या-क्या हैं, माणिक्य पहनने के फायदे क्या-क्या हैं और माणिक्य पहनने के नुकसान क्या-क्या हैं। यदि आपका सूर्य जो है वह निर्बल है, रूबी आपके जीवन में बदलाव ला सकता है। सूर्य निर्बल हो तो इंसान का कॉन्फिडेंस भी निर्बल होता है, ठीक है। सूर्य निर्बल हो तो व्यक्ति का तेज, तेज क्षेत्र जो है, प्रभाव क्षेत्र जो है वह भी कम होता है। सूर्य निर्बल हो तो व्यक्ति के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी आती है, वह ही मानसिक रोगों तक लेके जाती है। सूर्य निर्बल हो तो आप समझें कि ये नशे की तरफ भी ले जाता है। और सूर्य ही अगर निर्बल हो तो व्यक्ति के पिता के साथ संबंध या पुत्र के साथ में संबंध खराब होते हैं, आपके बॉसेस के साथ में संबंध, सरकारी काम रुकना, इस प्रकार की समस्याएं सूर्य के कारण आती हैं। ये मुख्य रूप से हैं। हर व्यक्ति की अपनी अपनी कुंडली है, हर व्यक्ति का अपना अपना जो है प्रभाव क्षेत्र है, हर व्यक्ति का सूर्य अपने अपने नक्षत्र में है, ठीक है। तो सूर्य अगर निर्बल हो तो इस प्रकार की समस्याएं आती हैं। माणिक्य इन सभी समस्याओं को रेक्टिफाई करता है। माणिक्य इन सभी समस्याओं को जो है वह ठीक करता है। एक और बात बताता हूं, पुराने टाइम्स में जो राजा महाराजा होते थे, स्वर्ण के उनके जो बर्तन होते थे, और ये कहा जाता है कि उसमें माणिक्य जड़े होते थे। कारण क्या था कि माणिक्य के अंदर वह शक्ति है कि वह आपके विष को भी पी सकता है। यानी उनको यह डर होता था कि पुराने समय में कि भाई कभी कोई ये नहीं हो जाए, कोई जहर नहीं दे दे, वैसे तो टेस्ट करके ही आता था सब, परंतु माणिक्य को इतना माना जाता है। आयुर्वेद में भी जो जैसे स्फटिक भस्म दी जाती है, मोती पिष्टी दी जाती है, वैसे ही माणिक्य भस्म भी दी जाती है।
हीरे की भस्म भी दी जाती है, उसके बारे में भी बात करेंगे। परंतु माणिक्य विष रूपी ऊर्जाओं को नाश कर देता है। यदि आप ये विष रूपी ऊर्जाएँ क्या हैं? जितनी भी हमारा लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस है, जितना भी हमारी एनर्जी का लॉस है, जितना भी हमारे अंदर शक्ति का विकास ना हो पाना है, वह विषरूपी ऊर्जाएँ ही तो है ना जो ब्लॉक कर रही हैं। तो माणिक्य उन्हें बर्न कर देता है। माणिक्य आपके ब्रेन को और ब्रेन के साथ आपकी नाभि को जो है वो रेक्टिफाई करता है। आप समझिए कि नाभि का आपके हेड से बहुत संबंध है, ब्रेन से बहुत संबंध है। आपके अंदर जैसी अग्नि होगी वैसा ही आप एक्ट करेंगे, वैसे ही आपके अंदर रस होंगे। तो माणिक्य आपके अंदर रसों का शोधन करता है। माणिक्य आपके जीवन में उच्चतम परिस्थिति दे सकता है यदि वह Energized हो, असली हो, और आपके वेट, आपकी एज और आपकी स्टेज के हिसाब से आप उसे पहने और कुंडली के हिसाब से पहने और उसके बैलेंसर को भी साथ पहने। उसी के साथ में मैं आपको उसके नुकसान भी बता देता हूं। माणिक्य अगर आपके अंदर, जैसे मैंने ह्रीम के बारे में बात की है या श्रीम के बारे में बात की है, क्रीम के बारे में बात की है, माणिक्य अगर आपके अंदर ऑलरेडी, आपका सूर्य ऑलरेडी ऐसी जगह पे है जहां पे माणिक्य की ऊर्जा पहले से ही, यानी सूर्य की ऊर्जा पहले से ही बहुत बड़ी, बहुत ज्यादा है, और आप माणिक्य पहनते हैं तो आपके अंदर हीट ज्यादा क्रिएट हो जाएगी, जिससे कि आपकी बॉडी के अंदर आपके जो बॉडी फ्लूइड्स हैं वो क्या हो जाएंगे, वह वीक हो जाएंगे, वह पतले हो जाएंगे। उसी के साथ में माणिक्य अगर आप गलत तरीके से पहन लेते हैं, गलत माणिक्य पहन लेते हैं, आपकी कुंडली में नहीं पहना जाता है और आप पहन लेते हैं, तो फिर माणिक्य आपको ब्लड प्रेशर और गुस्से जैसी समस्याएं भी दे सकता है। माणिक्य मानसिक रूप से कैसे नुकसान पहुंचा सकता है और मानिक, मानसिक रूप से कैसे फायदा पहुंचा सकता है? मानसिक रूप से वह आपकी ऊर्जा को बूस्ट करता है और वह जो ऊर्जा बूस्ट होती है उसके कारण आप कॉन्फिडेंट होते हैं, आप किसी भी सिचुएशन से घबराते नहीं, आप उसके लिए फाइट करने को रेडी रहते हैं क्योंकि आपके अंदर ऊर्जा है। माणिक्य मानसिक रूप से नुकसान कैसे पहुंचा सकता है? माणिक्य मानसिक, मानसिक रूप से नुकसान ऐसे पहुंचा सकता है कि यह आपको घमंडी बना सकता है। जब आपको गुस्सा आएगा आपको ये घमंडी बना सकता है, लोग आपको गलत तरीके से ले सकते हैं। तो मानसिक रूप और ताम, ये जो आपका, अ, what you call, अ, शारीरिक रूप है, इसका संबंध कहीं ना कहीं बुद्धि से है। तो वैसे ही हमारे थॉट्स भी बनते हैं, है ना। तो इसलिए माणिक्य सूर्य के लिए बहुत ही अच्छी, बहुत अच्छा रत्न है, है ही सूर्य का रत्न।
ये आप पहन सकते हैं वेट, एज और सूटेबिलिटी के अकॉर्डिंगली और आपकी स्टेज। तो कुशल ज्योतिषी से आप नॉलेज लेके माणिक्य पहन सकते हैं। यदि आपको पैनिक अटैक्स, मानसिक समस्याएं, लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस या फिर ऊर्जा का जो कॉन्फिडेंस आप आपके अंदर नहीं है, ऊर्जा वाला कॉन्फिडेंस नहीं है, आप मुखर नहीं हैं, आपका प्रभाव क्षेत्र कम है, आप सरकारी कामों में रुकावट आती है, या फिर आपकी अपने पिता से नहीं बनती, या फिर आपकी अपने पुत्र से नहीं बनती, या फिर आपको लगता है कि इवन सूर्य जो है आपकी कुंडली में पितरों का भी कारण है, पितृदोष में भी माणिक्य पहनाया जाता है। उसके साथ में सूर्य जो है वह आपकी लॉन्जेटिविटी का, आपकी लाइफ का, आपके आरोग्य, आपकी आयुष्य, इसका भी स्वामी है। तो यह आरोग्य, आयुष्य और लॉन्जेटिविटी ये सब बढ़ाने वाला है। माणिक्य पहने, जीवन बदलें, परंतु कुशल ज्योतिषी से बात करके। अगर आपको कोई भी ऐसी समस्या है तो वह चंद्र के कारण है, मंगल के कारण भी पैनिक अटैक्स आते हैं, ये भी हम बात करेंगे जल्दी ही। तो आप स्टोन कोई भी लें, अपनी वेट, अपनी एज के हिसाब से लें और अच्छा लें, ठीक है, और उसको Energized लें। उसके लिए you can contact Anand also. Even consultation के लिए भी आप आनंद से संपर्क कर सकते हैं। Crystal सनस्टोन के बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, वह सूर्य से ही संबंधित है, जिसका नाम ही सनस्टोन है, वह सूर्य से ही संबंधित है, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा।